नमस्कार साथियों, आज है 14 ऑफ मई और इस सेशन में The Hindu editorial का वोकेबलरी कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए देखते हैं आज का वर्ड। तो अगर फर्स्ट वर्ड देखें तो फर्स्ट वर्ड हमारे सामने इन्यूमरेबल। क्या है? इन्यूमरेबल। देखिए लास्ट में बी एल ई वर्ड आ रहा है, यानी कि अगर बी एल ई सफिक्स आता है किसी वर्ड भी वर्ड का तो वो क्या हो जाता है? एडजेक्टिव हो जाता है, ठीक है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? काउंटलेस और एक्सट्रीमली ग्रेट इन नंबर, यानी कि कोई चीज़ क्या हो, बहुत ज़्यादा संख्या में हो, ठीक है, जो काउंटलेस हो, जिसको हम गिन नहीं सकते हैं, ठीक है। लाइक जो आसमान में बहुत सारे तारे हैं, स्टार्स हैं, तो उसको हम क्या काउंट कर पाते हैं? नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही मतलब समझ गए कि इन्यूमरेबल मतलब क्या होता है, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, जो बहुत ज़्यादा हो नंबर में। अगर इसके हिंदी मीनिंग की बात करें तो हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा? बेशुमार, ठीक है। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो इस वर्ड का सिनोनिम्स काउंटलेस हो सकता है, मायरियड हो सकता है, या फिर नंबरलेस हो सकता है, या फिर मल्टीट्यूडनियस। ये सब क्या हो गया, इस वर्ड के सिनोनिम्स हो गए। वर्ड क्या है? इन्यूमरेबल, ठीक है। तो इसका अगर हिंदी मीनिंग क्या हो सकता है? बेशुमार। चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड हमारे सामने है टेंटामाउंट। क्या है? टेंटामाउंट। अगर टेंटामाउंट की बात करें तो एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है equivalent in seriousness to virtually the same as, यानी किसी चीज़ के क्या हो, इक्विवेलेंट हो, यानी बराबर हो, ठीक है। तो सिंपल सा इसका हिंदी मीनिंग क्या हो सकता है? बराबर या तुल्य, यानी कि इतना इक्वल हो कि उसकी हम तुलना कर सके, कंपेयर कर सके। तो टेंटामाउंट मतलब समझ गए क्या होगा, बराबर। अब चलते हैं सिनोनिम्स की तरफ। अगर इसका सिनोनिम्स देखें तो इक्विवेलेंट हो सकता है, अमाउंटिंग टू हो सकता है, साइनोनिमियस विथ हो सकता है, ठीक है, आइडेंटिकल हो सकता है, या फिर कमेंसुरेट। जैसे आप वर्ड सिनोनिम्स पढ़ते हैं तो ये अभी सिनोनिम्स पढ़ रहे हैं। सिनोनिम्स का मतलब क्या होता है कि इसके बराबर, यानी कि जिसका वैल्यू इसके सेम हो, इस, ठीक है, यानी कि जिसका मीनिंग इसके सेम हो। तो इस तरह ही मतलब क्या हो गया कि जो सेम हो, इक्विवेलेंट हो, ठीक है, आइडेंटिकल हो, तो इन सब का मतलब होता है बराबर हो, ठीक है। तो वर्ड टेंटामाउंट का मतलब क्या हो गया, बराबर या तुल्य। अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है ओवर आर्चिंग। अगर ओवर आर्चिंग की बात करें तो ये एक वर्ब है। ये क्या है? एक वर्ब है, और ये वर्ड बहुत बार रिपीट भी हुआ है। तो हम मतलब आपसे एक्सपेक्ट करेंगे कि आप इसका जो भी इसका मीनिंग है, सिनोनिम्स है, या फिर अगर इसका अगर आप ट्रिक भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं तो बहुत अच्छा फील होगा मुझे, क्योंकि ये वर्ड बहुत बार रिपीट मैंने करा दिया है, ठीक है। फिर भी हम इसका मीनिंग बता दे रहे हैं। तो इसका मीनिंग की बात करें तो मीनिंग क्या हो जाएगा, कॉम्प्रहेंसिव और ऑल इम्ब्रेसिंग, जो क्या हो मतलब कॉम्प्रहेंसिव हो, ठीक है, यानी कि इसका हिंदी मीनिंग व्यापक हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो ऑल कॉम्पेसिंग हो सकता है, प्रीडोमिनेंट हो सकता है, ऑल इम्ब्रेसिंग हो सकता है, फिर वाइड स्प्रेड हो सकता है। देखिए ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। वर्ड है ओवर आर्चिंग। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर लाइक नहीं किए हैं तो जल्दी से वीडियो लाइक कर दीजिए। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है डिस्पेल। डिस्पेल एक वर्ब है, ठीक है। डिस्पेल क्या है? एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है to remove fear, doubts and false idea usually and providing them wrongly और अननेसेसरी।
यानी कि क्या करना, आपके अंदर अगर किसी चीज़ को लेकर डर है, डाउट है, या कोई गलत आइडिया है, कोई गलत चीज़ आपके माइंड में, तो उसको क्या कर देना, प्रोवाइडिंग देम रॉन्ग, और उसको गलत साबित कर देना, ठीक है, या अननेसेसरी, यानी कि उसको अनावश्यक समझ के क्या कर देना, दूर कर देना, ठीक है। डिस्पेल, डिस्पेल मतलब समझ गए, यानी कि जो गलत चीज़ है आपके दिमाग में, ठीक है, या किसी चीज़ को लेकर डर है, कोई समस्या है, तो उसको दूर कर देना, क्या करना, दूर करना। तो डिस्पेल मतलब समझ गए क्या करना, किसी प्रॉब्लम समस्या को, फियर को, डाउट को, गलत आइडिया को दिमाग से निकालना। सिनोनिम्स की बात करें तो dismiss, oust, disperse, drive out या चेज अवे हो सकता है, ठीक है। ये सारे इसके सिनोनिम्स हो गए, dismiss, oust, disperse, drive out या फिर चेज आउट, चेज अवे। अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है एग्जैक्बरेट। क्या है, एग्जारबेट, ठीक है। एग्जारबेट की बात करें तो ये क्या है, एक वर्ब है, ठीक है, ठीक है, ये क्या है, एक वर्ब है एग्जासरबेट, ठीक है। एग्जासरबेट एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है मेक ए प्रॉब्लम, इंजरी और ऑफेंस वर्स और मोर सीरियस, यानी कि क्या करना है कि किसी प्रॉब्लम या इंजरी या ऑफेंस को क्या कर देना, और ज़्यादा ख़राब कर देना, ठीक है, और भी ज़्यादा उसको सीरियस कर देना, यानी कि कोई समस्या को गंभीरता को बढ़ा देना, उसके सीरियसनेस को और ज़्यादा इंक्रीज कर देना। सिनोनिम्स इसका क्या हो जाएगा, एग्रेवेट हो सकता है, इनफ्लेम, ऑगमेंट, एग्जर्गरेट, इंटेंसिफाई या फिर हाइटेन, ये सब इसके सिनोनिम्स है। Aggravate, inflame, augment, exacerbate, intensify या हाइटेन, ये सब इस वर्ड के सिनोनिम्स हो गए। वर्ड का है एग्जर्बेट, जो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है गंभीरता बढ़ाना। चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है इनिमिकल। इनिमिकल की बात करो तो एक एडजेक्टिव है। ये क्या है, एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है हार्मफुल और हार्मफुल टू समथिंग, यानी किसी चीज़ के लिए कोई चीज़ क्या हो, हानिकारक हो, ठीक है, नुकसानदायक हो। इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, हानिकारक या प्रतिकूल। देखिए एक होता है अनुकूल, जो उसके लायक हो, माने जो उसके लिए फायदेमंद हो, तो ये प्रतिकूल हो गया, उसके अगेंस्ट है, ठीक है। तो इनिमिकल मतलब क्या हो गया, हानिकारक। सिनोनिम्स की बात करें तो हार्मफुल, इंजरियस, डेट्रीमेंटल या फिर डिलीटेरियस हो सकता है। डिलीटेरियस वर्ड हमने कराया है, सेम मीनिंग, जिसका मतलब होता है कि मतलब क्या हानिकारक होना। और इसका ट्रिक भी हमने बताया था डिलीटेरियस के लिए कि जो वायरस होता है उसको क्या किया कर देना चाहिए, डिलीटेरियस वायरस को डिलीट कर देना चाहिए, यानी कि जो हानिकारक वायरस है हमारे लैपटॉप वगैरह में उसको क्या करना चाहिए, डिलीट कर देना चाहिए, ठीक है, मिटा देना चाहिए। तो इस तरह हमने इसका ट्रिक भी बताया था, तो I hope आपको याद होगा अगर आप रेगुलर स्टूडेंट होंगे तो। और अगर आप नए हैं चैनल पे तो ज़रूर चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर एक बार उससे बता दीजिएगा कि हाँ हम इस चैनल पे नए हैं, और वीडियो कैसा लगेगा ये भी ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कोई क्वेरी है, कोई सजेशन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है शोल्डर। क्या है, शोल्डर। शोल्डर क्या है, एक वर्ब है। शोल्डर एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है take on yourself responsible for something and start doing it, मतलब किसी चीज़ के लिए अपने आप को जिम्मेदार ठहराना अगर आप कुछ स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि अगर रिस्पॉन्सिबल आप खुद हो रहे हैं तो उसका मतलब क्या हो जाएगा, उत्तरदायित्व लेना, यानी कि आप उस खुद का रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे अगर कुछ स्टार्ट कर रहे हैं तो, ठीक है, कुछ करना है। जैसे मान लीजिए कि आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो उसका रेस, उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका ही होगा कि उसको कैसे चलाना है, क्या करेंगे तो बेनिफिट्स होगा। तो शोल्डर मतलब क्या हो गया, उत्तरदायित्व लेना। सिनोनिम्स की बात करें तो टेक ऑन, एज्यूम, अंडरटेक या फिर कैरी आउट हो सकता है। टेक ऑन, एज्यूम, अंडरटेक या फिर कैरी आउट, ये क्या हो गया, इस वर्ड के सिनोनिम्स हो गए। चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है ड्रेकोनियन। क्या है, ड्रेकोनियन। ड्रेकोनियन की बात करें तो एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है ऑफ लॉ और their application excessively harsh and severe, यानी कि कोई लॉ हो या फिर एप्लीकेशन हो वो एक्सेसिवली हार्श और सीवियर हो, यानी कि बहुत ज़्यादा कठोर हो, सख्त हो, ठीक है। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, सख्त। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो severe, stringent, drastic, heavy handed, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। सीवियर, स्ट्रिंगेंट, ड्रास्टिक या हेवी हैंडेड, क्या हो गए इसके सिनोनिम्स। वर्ड क्या है, ड्रेकोनियन, जिसका हिंदी मीनिंग होता है सख्त। सख्त मतलब आप समझ सकते हैं कि कट मतलब कठोर। जहाँ जैसे आप सऊदी अरब की बात कर लें तो सऊदी अरब का जो लॉ है, वहाँ का रूल है, वो क्या है, बहुत ज़्यादा ड्रेकोनियन है, यानी काफ़ी ज़्यादा कठोर लॉ है वहाँ पे, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, ग्लोइंगली। ग्लोइंगली एक एडवर्ब है। ग्लोइंगली क्या है, एक एडवर्ब है जिसका मीनिंग होता है in a way that gives enthusiastic praise, मतलब आप ऐसे रास्ते में होना, मतलब ऐसे कोई काम करना जिससे आपको क्या है बहुत ज़्यादा खुशी मिले, ठीक है। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, उत्साहपूर्वक, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स इंथुआस्टिकली, इंटेंसली, एग्जुबरेंटली या फिर अर्नेस्टली हो सकता है, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। वर्ड क्या है, ग्लोइंगली। देखिए ग्लो मतलब क्या होता है, ग्लो से ही आप समझते हैं चमक, यानी कि अगर कोई काम ऐसा कर रहे हैं जिसके आपका ग्लोइंगनेस क्या हो बढ़ जा रहा हो, यानी कि इंक्रीज हो रहा हो, यानी, यानी कि आप एक्साइटेड होंगे तभी ना आपके चेहरे का रौनक बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह आप इसको याद भी रख सकते हैं रिलेट करके। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड, और आज के सेशन का ये लास्ट वर्ड है, वर्ड है कंपाउंड। कंपाउंड की बात करें तो ये एक वर्ब है। ये क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है make something bad worse, intensify the negative aspects, यानी किसी चीज़ के निगेटिव यानी नकारात्मक एस्पेक्ट्स को क्या कर देना, इंटेंसिफाई कर देना, यानी कि इंक्रीज कर देना, बढ़ा देना, ठीक है। जैसे कोई या किसी चीज़ को मेक वर्स यानी किसी चीज़ को बिगाड़ देना, खराब कर देना, मेक समथिंग बैड यानी किसी चीज़ को बुरा कर देना। तो कंपाउंड मतलब क्या है ना, किसी चीज़ को बिगाड़ देना, हिंदी मीनिंग क्या हो जाए और बिगाड़ देना। मान लीजिए कोई चीज़ बिगड़ा हुआ है, जैसे बचपन में क्या होता था, हमारा खिलौना बिगड़ जाता था तो हम क्या करते थे, उसको खोल देते थे, खुद से उसमें ट्राई करते थे उसको बनाने का, लेकिन वो बनता तो नहीं था, लेकिन और ज़्यादा क्या हो जाता था, बिगड़ जाता था। तो कंपाउंड मतलब क्या, और बिगाड़ देना। सिनोनिम्स की बात करें तो वर्सेन, एग्रवेट, एग्जरबेट या फिर इंटेंसिफाई हो सकता है, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो I hope आपको पसंद आया होगा। आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ, मिलते हैं फिर अगले सेशन में। जय हिंद।